सबसे बड़ी कवरेज आज तक पर लगातार आप देख रहे हैं। वोटों की गिनती जारी है। रुझानों में अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम की तस्वीर साफ होती हुई दिखाई दे रही है। रुझानों में दोनों ही राज्यों में मौजूदा सरकार सरकार बरकरार रहने के संकेत मिल रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी लगातार तीसरी बार सरकार बनाती नजर आ रही है, तो सिक्किम में क्रांतिकारी मोर्चा यानी कि SKM प्रचंड बहुमत लाती हुई दिखाई दे रही है। सिक्किम में पवन चामलिंग की सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट यानी कि एसडीएफ औंधे मुंह गिरती हुई दिखाई दे रही है। आंकड़े हम आपके सामने रख रहे हैं। पवन चामलिंग खुद भी रुझानों में दोनों ही सीटों पर इस वक्त पीछे चल रहे हैं। यह आंकड़ा आपके सामने है। अरुणाचल प्रदेश की 60 में से छप्पन के जो रुझान निकलकर सामने आए हैं, बीजेपी 40 पर, एनपीपी 8 पर, कांग्रेस पार्टी 1 पर, अन्य 7 पर आगे चल रहे हैं, जबकि सिक्किम में 32 में से 31 के रुझान निकलकर सामने आ गए हैं, जिनमें से SKM 30 पर, यानी कि कोई भी दूर दूर तक है नहीं, ना बीजेपी ना कांग्रेस पार्टी, जबकि एसडीएफ सिर्फ एक सीट पर अपना खाता खोलते हुए काम, आ, कामयाब यहां पर दिखाई दे रही है। और पिछले कुछ सालों में अगर हम देखें तो देश के कई ऐसे राज्य रहे या फिर केंद्र की सत्ता के लिए भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से चुनी जाती रही, हमने ये देखा कि प्रचंड बहुमत से ही जनादेश मौजूदा वक्त का तय हो रहा है। ये क्या बताता है? क्या ये लोकतंत्र की मजबूती की, उसकी स्थिरता का प्रतीक है या फिर दूसरी पार्टियां? क्योंकि आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश में 2014 में यहां पर कांग्रेस पार्टी ने जरूर 60 में से 42 सीटें हासिल की थी, लेकिन 2016 आते आते वहां पर कई मुख्यमंत्री जिस तरह से बदले, कांग्रेस पार्टी में फूट पड़ी, जिसके बाद कांग्रेस के बड़े बड़े नेता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं। बीजेपी चुनाव लड़ती है 2019 के विधानसभा चुनाव में, उसको प्रचंड बहुमत मिलता है और 2024 में भी वही स्थिति अरुणाचल प्रदेश में बनती हुई दिखाई दे रही है। देखिए 60 में से पहले ही 10 पर भारतीय जनता पार्टी निर्विरोध जीत चुकी थी और बाकी के जो आंकड़े सामने आए हैं वो इस वक्त आप देख रहे हैं। सिक्किम में लेकिन भारतीय जनता पार्टी का खाता नहीं खोलना, कांग्रेस पार्टी का शून्य शून्य पर ही रह जाना आखिर ये क्या बताता है? दोनों ही राष्ट्रीय पार्टियों को वहां की जनता ने दरकिनार क्यों किया और SKM ने ऐसा क्या कर दिया कि उसको एक तरफा जनादेश सिक्किम में मिलता हुआ दिखाई दे रहा है? खास मेहमानों की मौजूदगी एक बार फिर से नए सिरे से चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। जयंत घोषाल सीधे आपके पास आते हुए, अब इसमें कोई किंतु परंतु दिखाई नहीं दे रहा है रुझानों में कि ये आंकड़े कुछ ऐसे बदलेंगे, क्योंकि सुबह छह बजे से वोटों की गिनती जारी है। अरुणाचल प्रदेश में साठ में से इकतालीस पर बीजेपी आगे चल रही है, यानी कि इकतीस जो बहुमत का आंकड़ा है उससे कहीं ज्यादा आगे। सिक्किम में सत्रह बहुमत का आंकड़ा है और SKM तो एक तरीके से क्लीन स्वीप कर रही है यहां पर। शाजिया इल्मी भी भारतीय जनता पार्टी के नेता हमारे साथ प्रवक्ता जुड़ चुकी हैं, स्टूडियो में भी खास मेहमान जुड़े हुए हमारे साथ। लेकिन जयंत घोषाल आपके पास आते हुए, एक जो ट्रेंड पिछले कई चुनावों के दरमियान हमने देखा है, एक तरफा बहुमत मिल रहा है। किसी भी राज्य को आप उठाकर देख लीजिए, ये जो खिचड़ी सरकार का युग था उसका अंत होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये जो छोटे छोटे अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम जैसे राज्य हैं वो भी यही संकेत कर रहे हैं।
इसके मायने क्या समझे जाए?
देखिए चित्रा जी, नहीं नहीं, देखिए चित्रा जी, मैं बहुत मतलब इसमें मेरा आपके साथ सहमत हूँ कि मुझे, मैं पत्रकारिता में 77 तो देखा नहीं, लेकिन सुना है, पढ़ा है, लेकिन मैंने देखा है, वीपी सिंह देखा, चंद्रशेखर देखा, देवेगौड़ा देखा, गुजराल देखा, चंद्र, मतलब इस इंस्टेबिलिटी लोग आज के दिन में क्लियर मैंडेट एक चाहते हैं, जो जनादेश, ये प्रचंड जनादेश आप बोल रहे हैं, ये अरुणाचल प्रदेश में भी आप सोचिए, इस समय अगर आयाराम गयाराम राजनीति शुरू हो जाता, एक हंग असेंबली होता, एक ऐसी स्थिति होता, और वो अरुणाचल कहाँ है?
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हम दिल्ली में बैठ के चर्चा कर रहे हैं, लेकिन अरुणाचल जो है वो चाइना बॉर्डर है, और जहाँ एक एक करके एक जिला का नाम चाइना घोषणा कर रहे हैं, अनाउंस कर रहे हैं, वहाँ के जो लोग हैं वो ये भी चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, आप सवाल कर रहे थे ना कि कांग्रेस का हाल क्यों ऐसे हुआ है, वहाँ के देखिए ये पैसा देके खरीदना, ये जो सब शिकायत, ये आज सत्तर साल मैं देख रहा हूँ कि मतलब पढ़ रहा हूँ, सुन रहा हूँ कि नॉर्थ ईस्ट ऐसी एक जगह था जहाँ हॉर्स ट्रेडिंग के आधार पर सरकार होता था, लेकिन भाजपा ने कोशिश करके एक पैन इंडियन पार्टी बनने के लिए नॉर्थ ईस्ट में आठ राज्यों में एक एक करके जैसे आगे बढ़ रहा है, और उसमें डबल इंजन थ्योरी भी तो अरुणाचल के लिए भी हमको चर्चा करना चाहिए कि अरुणाचल के जो आम जनता है वो सिक्योरिटी के लिए, डेवलपमेंट के लिए चाहते हैं कि जो दिल्ली में एक मजबूत सरकार है उसके साथ अगर अरुणाचल में वो सरकार बने तो उसमें क्या होता है, उसमें अरुणाचल प्रदेश का सिक्योरिटी, क्योंकि अभी तो ये इसके बाद I am sure कि अरुणाचल में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो पॉलिसी, वो चाइना के जो इश्यूज हैं, वो जो रीनेमिंग और वो बहुत कॉन्फ्रंटेशनलिस्ट अप्रोच मतलब लेना बहुत कठिन है, लेकिन जो कर रहे हैं मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और भाजपा के जो शीर्ष नेतृत्व हैं, उसमें मुझे लगता है आम जनता इसमें बहुत आश्वस्त होगा कि हम सुरक्षित है।
हम्म। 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 जी। ठीक है। और हमने देखा है बीते 10 सालों में मोदी सरकार के बड़े-बड़े मंत्रियों को कैंप करने के लिए नॉर्थ ईस्ट के अलग-अलग राज्यों में सुदूरवर्ती जो हैं वहाँ पर कहा गया है, और हमने कई मंत्रियों को देखा भी है वहाँ पर जाकर किस तरह से लोगों से इंटरेक्ट करते हैं। क्या ये उसका भी असर माना जा सकता है? और अगर इसका असर है तो फिर सिक्किम में यहाँ पर बीजेपी खाता खोलती हुई दिखाई क्यों नहीं दे रही है? शाज़िया इल्मी जी, यही सवाल आपके पास आते हुए, देखिए अरुणाचल प्रदेश में तो कमाल का प्रदर्शन है बीजेपी का, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है, लेकिन सिक्किम में क्या हो गया बीजेपी को?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि जनता का क्या रिश्ता होना चाहिए सरकार से, ये भारतीय जनता पार्टी ने पिछले दस साल से पुनः परिभाषित किया है और वो इसी का असर आप देख रहे हैं कि हर जगह जो हमारे उम्मीदें थी कि 303 से ज़्यादा होगा, 400 तक हम जाएँगे और उस पॉइंट को टच करेंगे, हम पहुँच रहे हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ सेवा और सुशासन की वजह से है और जो जनता का प्रेम और अपार विश्वसनीयता जो प्रधानमंत्री जी के लिए है वो आप देख रहे हैं। कुछ जगह हो सकती है जैसे कि आप सिक्किम का की चर्चा कर रही हैं और कि उसमें कुछ हिट्स रहेंगे, कुछ लॉसेस रहेंगे, लेकिन अब ओवरऑल अगर आप देखेंगे रुझानों को तो एक साफ तौर से एक तस्वीर जो भर रही है वो ये कि फिर से एक बार सिर्फ मोदी सरकार, बिल्कुल दिलो दिमाग पर छाया हुआ एक शख्स का नाम और वो नाम है मोदी जी का, पूरी तरह से लोकप्रियता और लोकप्रियता से बढ़कर विश्वसनीयता। देखिए, कोई ये नहीं कह रहा है कि सब कुछ बिल्कुल ही परफेक्ट है और कुछ और करने की गुंजाइश नहीं है, लेकिन लोगों को यकीन है कि एक ऐसा इंसान है जो फिक्र करता है। नॉर्थ ईस्ट में आप देखिए, मतलब आप यकीन नहीं करेंगे, सालों साल से रहा है कि नॉर्थ ईस्ट अलग थलग था, करप्शन के लिए जाना चाहता था, विकास का लेना देना नहीं था। आप देखेंगे जो पेस ऑफ डेवलपमेंट रहा है सड़कों का, हाईवेज का, इंफ्रा का, आप देखेंगे बिल्कुल एक काया पलट है दस सालों में। खुद जाकर आप देखिए, अगर आप चाहे, मैं कई बार जाती रहती हूँ और गुवाहाटी में मतलब और या असम में जब जाती हूँ तो लोग कहते हैं हमने देखा ही नहीं जो दस साल में अभी हो रहा है, पहले कभी हुआ था। फिर आप कहेंगे कि बहुत सारे नेता हमारे वहाँ से कांग्रेस से हमने कांग्रेस को मुक्त करने के लिए बीजेपी युक्त हो गए हैं वो। तो मैं आपको बताऊँगी कि जो एक एक भाजपा की जो सोच है, जो आइडियोलॉजी है, जो विचारधारा है, जो गवर्नेंस को लेकर है, सुशासन को लेकर है, काम को लेकर है, डिलीवरी को लेकर है, लोगों तक को पहुँचने तक को लेकर है और लोगों के दुख दर्द को समझकर उनके लिए कुछ करने के लिए है, और वो भी बिना, तो मुझे लगता है वो हर जगह जो है आपको डिलीवरी वो दिख रही है और ये उसी का असर है।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है। अब मैं संजय जी आपके पास आते हुए यहाँ पर सिक्किम का आंकड़ा हम दिखा रहे हैं। देखिए SKM के लिए बिल्कुल एक तरफा माहौल है और सिक्किम ऐसा राज्य है जो 1979 से क्षेत्रीय दलों को ही वहाँ पर चुनता हुआ चला आ रहा है। पवन चामलिंग, मौजूदा स्थिति एसडीएफ की कितनी खराब दिखाई दे रही है, लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे से 2019 तक लगातार पाँच बार वो सत्ता में रही और पार्टी चीफ पवन चामलिंग लगातार 24 साल एक सौ छियासठ दिन तक सीएम पद पर बने रहे। लेकिन प्रेम सिंह तमांग जो कि मुख्यमंत्री हैं, SKM के अध्यक्ष भी हैं और SKM क्लीन स्वीप करती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही है। एसडीएफ अगल बगल भी नहीं खड़ी है। तो सिक्किम का ये जो जनादेश है, क्या उस पर असर नहीं पड़ता है अरुणाचल प्रदेश का या दूसरे नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में जो मुद्दे होते हैं? एक होता है ना कि आपस में सटे हुए स्टेट हैं, वो मुद्दे प्रभावित करते हैं। क्या मुद्दा है कि वन साइडेड इलेक्शन है क्षेत्रीय पार्टी की तरफ?
देखिए सिर्फ देखिए अगर हम पहले 2019 के विधानसभा चुनाव को देखें तो सिर्फ वही एक अपवाद है, क्योंकि वो ऐसा चुनाव था जो कांटे का मुकाबला था दोनों के बीच में। वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो दोनों के वोट प्रतिशत में कोई अंतर नहीं, सीटों में सिर्फ दो या तीन सीटों का अंतर था जिसके कारण सरकार बदली।
बिल्कुल।
लेकिन अब फिर वापस मुझे लग रहा है सिक्किम उसी ओर जा रहा है जिस ओर हमने उसे 25 साल में देखा, एक पार्टी का वर्चस्व। आंकड़े तो बहुत साफ बता रहे हैं। जो सवाल आपका है कि क्या अरुणाचल के मुद्दे सिक्किम पर प्रभाव नहीं डालते, बिल्कुल नहीं डालते। आ, सिक्किम भी एक क्या बोलते बॉर्डर स्टेट है, लेकिन आप ये देख सकते हैं प्रभाव नहीं डाल रहे हैं। एक तरफ बीजेपी अरुणाचल में इतना अच्छा प्रदर्शन करती हुई दिखाई पड़ रही है, ऑलमोस्ट क्लीन स्वीप कर रही है, तो दूसरी तरफ बीजेपी का कोई एक तरह से उसकी कोई आहट भी नहीं है। बीजेपी का प्रदर्शन बहुत खराब है सिक्किम में। सिक्किम में दो रीजनल पार्टियों के बीच में मुकाबला है। अरुणाचल को देखें तो अरुणाचल में कांग्रेस और बीजेपी का मुकाबला होना चाहिए था। हालांकि इस वक्त कांग्रेस बहुत ही पिछड़ी हुई है, उनने तो अपने पूरी सीटों पर उम्मीदवार भी नहीं खड़े किए, तो वहां नेशनल पार्टीज अभी भी अरुणाचल में डोमिनेंट है, तो सिक्किम में आपको रीजनल पार्टी डोमिनेंट दिखाई पड़ती है। कांग्रेस और बीजेपी बिल्कुल नदारद है चुनावी माहौल से।
लेकिन इसी के साथ यह भी सवाल पूछा जाएगा, देखिए मणिपुर का एक ऐसा मुद्दा रहा जिस पर लगातार भारतीय जनता पार्टी को घेरा जाता रहा। हालांकि एग्जिट पोल के आंकड़ों में भी हमने देखा किस तरह से बीजेपी के लिए मोदी लहर एक तरह से एग्जिट पोल में दिखाई दे रही है। नतीजे क्या होंगे इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना होगा, लेकिन सभी एग्जिट पोल एक तरफा इशारा कर रहे हैं। मेरा ये सवाल है, ये जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं, आपस के एक दूसरे के मुद्दे क्या उनको किसी भी तरह से इंपैक्ट नहीं करते हैं? उनके अपने खुद के लोकल इश्यूज होते हैं, या अरुणाचल प्रदेश में जैसा कि आपने बताया राष्ट्रीय पार्टियां जीतती रही हैं तो वहां पर चीन का मुद्दा ज्यादा हावी हो जाता है?
देखिए, दिल्ली में बैठ के हमें लगता है कि जब मणिपुर में सारी घटनाएं हो रही थी तो लगता था ये मुद्दा दूसरे राज्यों पर असर करेगा, दूसरे राज्यों के चुनाव पर असर करेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि एक राज्य में कोई अगर घटना घटती है तो उसका बहुत बड़ा प्रभाव किसी दूसरे राज्य पर पड़ता है।
हम्म।
इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट के जो सारे राज्य हैं, सारे विधानसभा क्षेत्र या लोकसभा क्षेत्रों की भी बात करें तो बहुत छोटी हैं। अगर विधानसभा क्षेत्रों को देखें तो तकरीबन 20-25 हजार मतदाता एक विधानसभा क्षेत्र में है। पार्टी से ज्यादा वहां इंडिविजुअल्स पे वोट बहुत पड़ते हैं, कैंडिडेट बहुत मैटर करता है। तो ये मानना कि मणिपुर की एक घटना नॉर्थ ईस्ट के जो 5-6 राज्य हैं उस पर प्रभाव डालेगा, मुझे लगता है कि ऐसा हमें नहीं सोचना चाहिए। कम से कम मैं नहीं मानता, क्योंकि राज्य के अंदर में तो अगर कोई बड़ी घटना घटी है तो उसका प्रभाव पड़ेगा।
हम्म।
इसके बावजूद कैंडिडेट सेंट्रिक इलेक्शन बहुत डोमिनेंट है छोटे राज्यों में, उसमें गोवा भी है, उसमें कहीं हद कुछ हद तक अगर हम हिमाचल की बात करें, छोटे राज्यों में जहां मतदाताओं की तादाद कम होती है, और ये बड़े पैमाने पर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में होता हुआ दिखाई पड़ता है।
बिल्कुल।